दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही अलग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो का कंटेंट है आप लोगों को ये फाइल ओपन करके दिखाना और वो भी लेटेस्ट वर्जन कर रहे हैं और आप अब फाइल को रिस्टोर करना चाहते हैं इस फाइल को। ये देखिए सामने एक फाइल दिख रही है आप लोगों को। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये राइट क्लिक प्रेस करके एक्सट्रैक्ट करके आप इसे ओपन कर लेंगे तो बिल्कुल गलत सोच रहे हैं, क्योंकि यहां पर आप इसे राइट क्लिक प्रेस करके एक्सट्रैक्ट बिल्कुल भी नहीं कर सकते। ये देखिए इस तरह का एरर आपके सामने आ जाएगा। ओहो, तो अब इस फाइल को ओपन कैसे किया जाए, चलिए बात करते हैं। इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा। अगर मान लीजिए आपके पास कोई बैकअप फाइल आती है और आपको इस तरह से कोई फाइल भेज देता है और आपको इसे ओपन करना है, इसमें काम करना है, देखना है इसके अंदर डेटा, तो भैया कैसे देखेंगे? यहां पर आप फंस गए ना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, इस लोकेशन को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के लिए आप इस लोकेशन पर क्लिक करिए और कॉपी कर लीजिए कंट्रोल सी के साथ। उसके बाद आप टैली ओपन करिए। अब टैली ओपन करने के बाद आपको यहां पर इसे पेस्ट नहीं करना है, जैसे कि मैं आप कर रहा हूं, नहीं, यहां पे गलती से भी पेस्ट मत करिएगा। आपको प्रेस करना है simply alt Y. Alt Y press करने के बाद आपको रिस्टोर पे जाना है और रिस्टोर पे जाने के बाद आप लोगों को सबसे पहले रिस्टोर बैक स्पेस प्रेस करना है और बैक स्पेस प्रेस करने के बाद आपको रिस्टोर डेस्टिनेशन पाथ पे कंट्रोल वी प्रेस करना है, यानी यहां पर इसे पेस्ट करना है। ठीक है, एंटर प्रेस करेंगे, दोबारा एंटर प्रेस करेंगे और फिर उसके बाद आप लोगों को राइट साइड में स्पेसिफाई पाथ का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पे आप क्लिक करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे और यहां पर भी वो लोकेशन पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आप एंटर प्रेस करेंगे और अब वो कंपनी आपको दिखाई दे रही होगी जो उसके अंदर आपको शो हो रही है, और क्योंकि पहले वो नहीं दिख रही थी, ना ओपन हो रही थी, लेकिन अब उसका नाम भी आपको दिख रहा है और उसका कंपनी नंबर भी आपको दिख रहा है। ओके, एंटर प्रेस करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। फाइनली ये कंपनी लोड हो चुकी है। और अब अगर आप उस लोकेशन पर जाते हैं जो कि आपने अभी अभी ओपन की थी, तो आप देख सकते हैं वहां पर आपको एक लाख नंबर फोल्डर दिखाई दे रहा है। बिल्कुल सिंपल, एक लाख नंबर फोल्डर दिखाई दे रहा है। अब आप इस कंपनी को ओपन करना चाहते हैं तो इस लोकेशन को सिलेक्ट करिए, कॉपी करिए और आप टैली में आइए और डायरेक्टली इसे पेस्ट कर दीजिए, एंटर प्रेस करिए और ये वो कंपनी है जो आपको ओपन करनी है। एंटर प्रेस करिए और ये कंपनी खुल गई। तो समझ गए आप लोग तो कैसे इस कंपनी से फाइल को खोलना है, आप लोग समझ गए। ये बैकअप फाइल आप लोग कैसे ओपन कर सकते हैं मैंने आपको बता दिया कंप्लीट डिटेल के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसे लाइक शेयर कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई कंटेंट के साथ। तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए guide of mad.